तो भाई और राम राम, मैं वापस से आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ और इस वीडियो में मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ Bajaj Pulsar 125 का। तो 125 सेगमेंट की ये बाइक है, इसके अगर कॉम्पिटिटर की बात कर लो तो होंडा शाइन है और टीवीएस राइडर है, जो 125 में इसको कंपटीशन देती हैं। बाकी एक डिटेल में रिव्यू करने वाला हूँ, अगर आपको कन्फ्यूज़न हो रही है कि 125 में आपको पल्सर लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। इसकी क्या स्पेसिफिकेशन है, ऑन रोड ये कितने की पड़ रही है, माइलेज कितने का दे रही है, मैं सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो शुरुआत करेंगे हम लोग फ्रंट लुक से। तो फ्रंट में आप देख सकते हैं एक आपको ब्लैक कलर का वाइज़र मिल जाता है, नीचे आपको हाइलोजन का सेटअप मिल जाता है और ऊपर आपको एक बजाज का लोगो भी मिल जाता है। पूरा आपको हाइलोजन का इसमें सेटअप मिलता है। लाइट जो है विजिबिलिटी अच्छी है इसकी, बढ़िया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बजाज का लोगो है। टर्न इंडिकेटर आपको हाइलोजन के मिल जाते हैं ऑरेंज कलर के जो फ्लेक्सिबल है। तो आप देख सकते हैं फ्रंट का ये कुछ इस तरीके का लुक है। अब चलते हैं साइड में, तो आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं टेलीस्कोपिक, थोड़े से कमज़ोर लग रहे हैं, ऑफ रोडिंग में तो इतना हेल्प नहीं करेंगे। फिर आपको मेडगार्ड मिल जाता है ब्लैक कलर का ग्लॉसी टच के साथ, आप देख सकते हैं ग्रे कलर के आपको स्टिकर मिल जाते हैं। फिर टायर की बात कर लें तो फ्रंट में आपको डिस्क भी मिल जाती है, फ्रंट टायर आपको मिल जाता है अस्सी बाई सौ इंच का, सत अस्सी बाई सौ का सत्रह इंच का आपको टायर मिलता है। ए बी एस इसमें नहीं आता है। तो आपको डिस्क मिल जाती है, एलॉय व्हील मिल जाते हैं, टायर आपको ट्यूबलेस मिल जाता है, सत्रह इंच का आपको दिखा चुका हूँ मैं टायर मिल जाता हूँ। उस तरह से मैं आपको दिखा देता हूँ कि एलॉय व्हील्स कैसे लग रहे हैं ब्लैक कलर के, तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं लुक है। पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलती है, आगे से आपको डिस्क मिलती है, वो भी ए बी एस नहीं मिलता है। बढ़ते हैं अब साइड प्रोफाइल पे। साइड प्रोफाइल पे आपको सबसे पहले टैंक पे देख सकते हैं पल्सर का लोगो मिल जाता है थ्री डी में क्रोम फिनिश के साथ, रेड कलर के स्टिकर मिल जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा ठीक लग रही है, बेहतरीन लग रही है, बट लुक वाइज राइडर थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी लगती है। बाकी आपको कैसा लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बात करते हैं अब इसके इंजन की भाई, तो बजाज का आपको इंजन मिल जाता है डी टी एस आई, देख सकते हैं one twenty four point four five C C का आपको इंजन मिलता है, single cylinder four stroke S O H C four valve air cool D T S I F I engine मिलता है। इंजन के ऊपर आप देख सकते हैं इंजन काउल मिल जाता है, फाइबर का आपको देख सकते हैं रेड कलर का स्टिकर मिल जाता है, तो इंजन को ये प्रोटेक्ट करता है। बाकी नीचे ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लूँ तो आपको 179 सेवेंटी नाइन एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, डुअल स्टैंड में भी मिल जाता है, सिंगल स्टैंड में मिल जाता है। बढ़ते हैं पीछे की तरफ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लैक कलर की आपको बॉडी मिल जाती है। और अगर रेयर प्रोफाइल पे आते हैं तो यहाँ पे आपको साइड गार्ड मिल जाता है मेटल का, आप देख सकते हैं। उसके ऊपर आपको 125 की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है पल्सर की 125। अब रेयर प्रोफाइल में आपको हेडलैम्प्स दिखा देता हूँ मैं, हाइलोजन के इंडिकेटर पीछे भी आपको मिल जाते हैं और टेल लाइट आप देख सकते हैं रेड कलर में, जो ठीक लग रही है, मतलब ये कि पल्सर की इसी तरीके की हेडलैम्प आती है पीछे। उसके आपको नीचे रिफ्लेक्टर मिल जाता है, उसके नीचे आपको नंबर प्लेट का स्पेस मिल जाता है। बढ़ते हैं अब आगे, तो यहाँ पे एग्जॉस्ट मफलर आप देख सकते हैं। रेयर टायर की अगर मैं बात कर लूँ तो आपको सौ बाई नब्बे का सत्रह इंच का आपको टायर मिल जाता है। पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं, एग्जॉस्ट मफलर मिल जाता है ब्लैक कलर का, और अगर बात करूँ तो आप देख सकते हैं ये मेटल बॉडी मिलता है, यहाँ पे आपको फुट पैक्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको किक स्टार्ट भी मिल जाता है और सेल्फ स्टार्ट भी मिल जाता है। बजाज का इंजन आप देख सकते हैं इधर मिल जाता है आपको। बाकी बढ़ते हैं अब ऊपर सीट की तरफ, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले पल्सर की एक ब्रांडिंग मिल जाती है। सीट देख सकते हैं, सीट काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। सीट हाइट की अगर मैं बात कर लूँ तो आपको ये मिल जाती है 805 एम mm की सीट हाइट मिल जाती है। टैंक पे आपको एक थ्री डी का रबर का आपको लोगो मिल जाता है, स्टिकर आप देख सकते हैं। ऊपर चलते फ्यूल टैंक आपको 12 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है मेटल बॉडी के साथ, ई ट्वेंटी की बैजिंग के साथ आती है। अब अब हर बाइक ई ट्वेंटी की बैजिंग के साथ आ रही है। मैं एक बार आपको सेम ही डिजिटल मीटर कंसोल दिखा देता हूँ। तो इस तरीके का आपको मीटर कंसोल मिल जाता है, सारे कॉन्फ़िगरेशन जो बेसिक हैं वो इसमें आपको मिल जाते हैं। न्यूट्रल की लाइट मिल जाती है, फ्यूल इंडिकेशन मिल जाता है, स्पीडो मिल जाता है, आर पी एम मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पासिंग के बटन मिल जाते हैं, इंडिकेटर मिल जाता है और हॉर्न मिल जाता है। उस तरफ दिखा दूँ तो यहाँ पे आपको इंजन किल का सेट मिल जाता है और नीचे आपको सेल्फ स्टार्ट का बटन मिल जाता है। अब बात करें ऑन रोड प्राइस की, तो मैं लखनऊ का प्राइस बता रहा हूँ एक लाख दस हज़ार नौ सौ बत्तीस ऑन रोड इस बाइक का प्राइस है। बाकी वीडियो कैसी लगी लाइक कर बता दीजिएगा कमेंट करके, और वीडियो पसंद है तो लाइक कर लेना, चैनल में सब्सक्राइब भी कर लेना, और अगर कुछ पूछना है तो कमेंट कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, राम राम।